आलू के पराठे तो आपने बहुत बार बहुत तरीके से बनाकर खाए होंगे, बहुत सारे इसके तरीके होते हैं आलू के पराठे के, लेकिन आज क्या आपके साथ हम जो शेयर करने वाले हैं ना, ये पराठा जितना ज़्यादा खूबसूरत दिख रहा है ना, उससे कहीं ज़्यादा ये टेस्टी है और बनाने में तो बहुत ज़्यादा आसान है। थोड़ा सा डिफरेंट भी है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है, बच्चों के लिए तो बहुत ही हेल्दी है। आप इसको आराम से टिफ़िन बॉक्स के लिए बनाइए, lunch के लिए बनाइए या फिर dinner के लिए बनाइए। और जो बच्चे पालक नहीं खाते हैं ना, तो बस यही एक मौका है जिसमें आप खूब सारी पालक का इस्तेमाल भर भर कर कीजिए। बच्चों को पता भी नहीं चलता है और बहुत ही प्यार से इसे खाते हैं, क्योंकि ये कलरफुल भी है, दिखने में बहुत ही खूबसूरत है। और पराठे आप देख रहे हैं ना, कितने बढ़िया से फूल रहे हैं, सारे के सारे फूलेंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो यहाँ पर हमने एक गड्डी पालक की ले लिया हुआ है। गड्डी का मतलब है कि हमारे यहाँ जो पालक ऐसे बंधा हुआ मिलता है ना, उसको गड्डी या फिर गड्ढा बोलते हैं। तो ये हमने पूरा एक गड्डी ही लिया हुआ है। इसे अच्छे से साफ़ करके पानी से वॉश कर लिया है और यहाँ पे पानी भी हमने हाफ लीटर चढ़ा दिया था गर्म होने के लिए, जो कि गर्म भी हो चुका है पानी। तो ये सारे पालक के पत्ते इस पानी में डालेंगे और इसे हमें ब्लांच करना है, मतलब बहुत ज़्यादा इसे बॉयल नहीं करना है। बस आप इसे गर्म पानी में डालिए और बस गैस की फ्लेम को हाई कीजिए। जैसे ही उबाल आना स्टार्ट होगा, गैस की फ्लेम को तुरंत बंद कर देना है। अगर आप इसे बहुत ज़्यादा देर उबाल देंगे तो इसका कलर भी चेंज हो जाएगा और टेस्ट में भी आपको थोड़ा डिफरेंट ज़रूर दिखेगा। तो चलिए भाई, इधर पालक में देख सकते हैं बॉयल आना स्टार्ट हुआ, हमने गैस की फ्लेम को ऑफ किया। अब इसे छान लेते हैं और थोड़ा ठंडा होने देते हैं। तो देखिए, इसे हमने छान कर थोड़ा सा नॉर्मल पानी भी इसके ऊपर डाल दिया था, जिससे कि इसकी जो ओवर कुकिंग है वो भी स्टॉप हो जाए। और अब हम लेंगे मिक्सी का जार और इसमें हम ऐड करेंगे कुछ फ्लेवरफुल चीज़ें, जिसमें हमने ली है हरी मिर्ची, थोड़ी सी लहसुन की कलियां ली हैं और एक चम्मच हमने लिया हुआ है कच्चा जीरा। बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है इससे। अब यहाँ पर एक मुट्ठी के जितना हरी धनिया की पत्ती ऐड करेंगे। ये हरी धनिया के जो रूट्स होते हैं ना, वो भी हमने ऐड कर दिए हैं, केवल जड़ वाला हिस्सा हटाया है। और अब ये जो पालक हैं ठंडे हो चुके हैं, तो इसको भी मिक्सी के जार में डाल देते हैं। और अब हमें इसमें पानी वगैरह बिल्कुल भी नहीं डालना है, इसका हम फाइन पेस्ट बना लेते हैं। तो इधर हमने फाइन पेस्ट बना लिया है। अब एक मिक्सिंग बोल में हम लेंगे गेहूं का आटा। तो इसको हम गेहूं के आटे से बना रहे हैं, आप चाहें तो मैदा या गेहूं का आटा दोनों मिक्स करके भी ले सकते हो। थोड़ा सा आधे चम्मच के जितना इसमें नमक ऐड करेंगे और इसको मिक्स कर लेते हैं। तो नमक को मिक्स करने के बाद जो हमने पालक के पत्तों को पीस कर रखा है ना, ये ऐड करेंगे। और इसमें हमने पानी नहीं डाला था क्योंकि पालक में काफ़ी पानी होता है। तो बस अब इसको हम आटा एकदम सॉफ्ट आटा लगाएंगे। और अगर आप आटा ज़्यादा लेते हैं, पालक कम लेते हैं, तो आपको पानी डालना पड़ जाएगा। तो पानी की क्वांटिटी थोड़ा-थोड़ा करके डालिएगा, जिससे कि जो आटा है ना, उसका जो डो है वो बहुत ज़्यादा गीला ना हो।
तो ये आटा जो है हमें थोड़ा सॉफ्ट इसका डो लगाना होता है, क्योंकि पराठे हम कोई भी बनाते हैं तो उसका जो डो है आटे का वो सॉफ्ट लगाइए। देखिए कितना ज़्यादा सॉफ्ट है ना, तो इससे हमारे पराठे बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनते हैं और स्पेशली वो फटते भी नहीं हैं। जब आप इसकी स्टफिंग करेंगे ना तो ये आटा जो है वो हल्का गीला होता है, यानी कि जो डो है वो सॉफ्ट होता है, तो बहुत ही आराम से वो सरकता भी है बेलने पर। तो आटा हमारा लग चुका, हमने उसको साइड पे रखा है रेस्ट के लिए पाँच मिनट के लिए। और यहाँ पर हमने उबले और कद्दूकस किए हुए आलू लिए हैं, मतलब आलूओं को उबाल कर कद्दूकस कर लीजिए, कोई बड़े इसमें लम्स वगैरह ना रहे आलू के। फिर यहाँ पर हमने एक चम्मच के जितना ऐड किया है चाट मसाला, एक चम्मच कच्चा जीरा और थोड़ा सा हमने काला नमक ऐड किया है। काला नमक ना इसमें बहुत ही बढ़िया लगता है, सफ़ेद नमक भी डालेंगे, नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। एक चम्मच भुना हुआ जीरे का पाउडर और आधी चम्मच रेड चिली फ्लेक्स ऐड किया है। तीखा भी आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ी सी बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती ऐड करेंगे। हाँ, धनिया की जो पत्ती है ना उसे आप एकदम बारीक कट कीजिएगा, जितना बारीक आप कट कर सकते हैं। बारीक इसलिए कट करना है क्योंकि अगर धनिया के पत्ते के जो रूट्स होते हैं ना, अगर वो थोड़े बड़े होते हैं ना तो फिर जो पराठे हैं वो फटते हैं और फूलते भी नहीं हैं, बाकी और कोई रीज़न नहीं है। तो अब इसको मिक्स करेंगे। मैं आपको आलू दिखा रही थी कि देखिए बहुत ही स्मूथ है ये, तो ये बहुत ज़्यादा सुपर टेस्टी हमारी जो आलू का मसाला है वो हो चुका है तैयार। और ये बहुत ज़्यादा सिंपल है लेकिन इतना ज़्यादा टेस्टी है ना कि सच में एक बार आप बनाकर ज़रूर ट्राई करेंगे। स्टफिंग हमारी तैयार है और आटे को भी हमने पाँच मिनट के लिए रेस्ट पर रखा था। तो अब इसकी हम लोइयाँ बना लेते हैं। तो भाई पराठे आपको छोटे बड़े जैसे जितने बड़े बनाने हो उस हिसाब से आप लोइयाँ बना लीजिए। और ये पराठे थोड़े से हम डिफरेंट तरीके से बना रहे हैं। वैसे नॉर्मली गोल पराठा बना सकते हैं या फिर ट्रायंगल बना सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो। तो चलिए इस तरीके से एकदम पतला इसको हम बेलेंगे, जैसे रोटी बनाते हैं ना, तो बस रोटी से थोड़ा पतला ही इसको बेलिएगा या फिर रोटी के जितना भी आप रख सकते हैं। अब इसमें रखेंगे आलू का खूब सारा मसाला। इसमें आप आलू के मसाले अधिक क्वांटिटी में भी रखेंगे, ये पराठे फटेंगे भी नहीं और बहुत ही अच्छे से बनते भी हैं। तो बस स्टफिंग की कोई कमी नहीं कीजिएगा, आराम से आलूओं के मसाले को फैलाइए और बस इसको इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। तो इसे हमें चारों तरीके से चारों तरफ से फोल्ड कर देना है। और ये पराठा ना दिखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है, मतलब थोड़ा सा डिफरेंट लगता है, क्योंकि नॉर्मली तो गोल पराठे हम अक्सर ही अपने घरों में बनाते ही है ना, कभी-कभी थोड़ा डिफरेंट करना तो बनता ही है। इससे क्या है, अगर आपके घर में बच्चे हैं टिफ़िन बॉक्स के लिए दे रहे हैं तो फिर भाई वो तो फ़ैन होने वाले हैं, क्योंकि बच्चों को थोड़ी सी डिफरेंट चीज़ें अच्छी ही लगती हैं। अब इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट कीजिए और इसको एकदम हल्के हाथों से बेल लेना है हमें।
तो जब आपका आटे का जो डो है अगर वो सॉफ्ट रहेगा ना तो आपको बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि जब आप उसको बेलेंगे ना तो बहुत ही स्मूथली सरकता है। तो पराठा हमने बना लिया है। अब यहाँ पर इसको हम सेकेंगे लोहे के तवे पर। जब एक साइड से ये सिक जाएगा तब इसको पलट कर घी लगाएँगे। और हाँ, इस पराठे को आप घी या तेल किसी में भी बना सकते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो बस हमने घी लगा दिया है और अब इसको फिर से पलट देंगे और दूसरे साइड भी घी लगाएँगे। और आप देखिएगा ये पराठा इतना ज़्यादा फूलता है ना, ना तो कहीं से फटेगा और बहुत ही गजब ये मस्त लगता है खाने में। और स्टफिंग तो आपने देखी है कि हमने कितनी सारी इसमें भरी हुई है। तो भाई आवाज़ पे मत जाइएगा, क्योंकि आज की आवाज़ आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगी, क्योंकि मेरे गले में थोड़ी सी प्रॉब्लम है, तो प्लीज़ उसको माइंड नहीं कीजिएगा, आप रेसिपी पे फोकस कीजिए। और ये लीजिए पराठे आप देख सकते हैं ना कितने बढ़िया से फूल रहे हैं और ना तो कहीं से फट रहे हैं, बहुत ही मस्त लगते हैं। ट्रस्ट मी, एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपके यहाँ भी बच्चे हैं, उन्हें भी पालक खाना नहीं पसंद है ना, तो बस ये वाली रेसिपी आप उनको बना कर दीजिए, फिर तो वो उनको पालक बहुत ही पसंद आने लगेगा। और हाँ, आप इसे चाय के साथ बनाइए या खाइए या फिर lunch या dinner में बना सकते हैं बच्चों के टिफ़िन बॉक्स के लिए, तो ये बेस्ट रेसिपी है। तो बस इसी तरीके से सारे पराठे को सेकना है। और हाँ, इस पराठे को हमने हाई फ्लेम पर ही सेका है, कोई मीडियम या लो फ्लेम नहीं किया है। और बहुत बढ़िया से ये पराठे फूल रहे हैं, आप देख सकते हैं ना। वैसे मेरे जो पराठे होते हैं ना वो सारे ज़्यादातर अच्छे से ही फूलते हैं। तो चलिए अब इसी तरीके से हम सारे पराठे को बना लेंगे। आप चाहें ना तो आप इसको गोल भी बना सकते हैं अगर इस तरीके से नहीं बनाना चाहते हैं तो। बस आप इनको थोड़ा सा ज़्यादा ही अच्छे से सेंकिएगा, क्योंकि इसके ऊपर लाल जो चित्तियाँ पड़ती हैं ना वो अगर थोड़ा ज़्यादा रहेंगी ना तो बहुत ही क्रिस्पी लगते हैं। ज़्यादा का मतलब एकदम जला नहीं देना है कि भाई वो अच्छा ही ना लगे देखने में। तो बस इसी तरीके से सारे पराठे हम बना लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आएगी ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस तरीके की बहुत सारी रेसिपीज़ आपको देखने को हमारे चैनल पर ज़रूर मिलेंगी। तो aloo ke parathe तो आपने बहुत तरीके से बनाए होंगे और ये लीजिए हमारा ये आलू पालक का पराठा बनकर हो चुका है तैयार और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है, ये ठंडा हो चुका है, उसके बाद भी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। तो इसको धनिया पुदीना की चटनी या फिर अदरक लहसुन हरी मिर्ची के अचार के साथ हमने सर्व किया है। इसके साथ वैसे कोई डिप की ज़रूरत नहीं है, आप चाहें तो सब्जी वगैरह बना सकते हैं, आपकी चॉइस है वो, लेकिन ये पराठे अपने आप में बहुत लाजवाब होते हैं। तो सिंपल आप इसको चाय के साथ या टमाटर की चटनी बना लीजिए, उसके साथ तो ये बेस्ट लगते हैं। तो उम्मीद करते हैं रेसिपी आपको अच्छी लगेगी, ट्राई कीजिएगा, फीडबैक शेयर करना मत भूलिएगा। हम मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नए वीडियो में, तब तक इस रेसिपी को आप इंजॉय कीजिए और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।